हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं Raj Yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखेंगे ugc net के बारे में, जो इस साल का जो एग्ज़ाम अभी जस्ट आप लोगों ने दिया है, जिसका रिजल्ट अभी अपकमिंग है, जिसमें आपका जो है दिसंबर, दिसंबर 2021 और जून 2022 का जो कंबाइन यहाँ पर लिया गया है, ठीक है, दो एग्ज़ाम को मर्ज करके जो आपका एग्ज़ाम लिया गया है, उसमें क्या 6% जो है नेट 6% कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा या फिर 12% को किया जाएगा, क्योंकि दो एग्ज़ाम इसमें कंबाइन किया गया है और आप सभी को पता है कि 6% जो है कैंडिडेट का नाम नेट क्वालिफाई लिस्ट में शामिल होता है और इसमें चूँकि दो एग्ज़ाम को कंबाइन करके इस एग्ज़ाम को लिया जा रहा है, तो क्या इसमें 12% जो है कैंडिडेट का नाम जो है नेट क्वालिफाई में डाला जाएगा या फिर नहीं डाला जाएगा, इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर ugc net से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आपको लेटेस्ट टाइम पर मिलते रहते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारा ये जो पीडीएफ है बिल्कुल ऑफिशियल पीडीएफ है, वो ये लेटेस्ट पीडीएफ है, जो ugc net का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है उसका ये पीडीएफ है और बिल्कुल ऑथेंटिक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही क्लियरली यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है procedure and criteria for declaration of result में आप देख सकते हैं यहाँ 14.1 जो है टॉपिक नंबर यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं the number of candidate to be qualified, total slots of और eligibility for assistant professor shall be equal to 6% of the candidate uh, appearing both the papers of NET। तो यहाँ पर ये साफ साफ बताया गया है कि जितने भी कैंडिडेट यहाँ अपीयर होंगे एग्जाम में, उनमें से 6% को जो है यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए यानी कि नेट आपका क्वालिफाई माना जाएगा। तो यहाँ पर साफ साफ इस बुलेटिन में दिया गया है कि 6% कैंडिडेट को ही नेट क्वालिफाई इस बार भी किया जाएगा। भले से ये कंबाइन जो है एग्ज़ाम है, दो एग्ज़ाम्स को मर्ज करके इसको कंबाइन करके इस एग्ज़ाम को लिया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर 12% नहीं लिया जाएगा, 6% ही यहाँ पर फिर से रिजल्ट लिया जाएगा। जैसे कि पिछले जो लास्ट ईयर आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी कंबाइन एग्ज़ाम था वो भी, लेकिन उसमें भी 6% को ही लिया गया था और इस बुलेटिन में भी साफ तौर पर यहाँ पर दिया गया है कि 6% कैंडिडेट को ही यहाँ क्वालिफाई किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर, तो जो नेट नेट क्वालिफाई कैंडिडेट की संख्या है वो 6% ही रहेगी। जितने भी कैंडिडेट यहाँ अपीयर होंगे, जितने भी अपीयर जितने भी एग्ज़ाम दिए होंगे उनमें से सिर्फ 6% को यहाँ पर क्वालिफाई माना जाएगा। ठीक है, तो आई होप आपको पूरा क्लियर हो गया होगा कि इसमें किसी भी प्रकार का 12% जो है net result इसमें नहीं आएगा, इसमें सिर्फ और सिर्फ 6% ही कैंडिडेट इसमें रिजल्ट में शामिल होंगे। ठीक है, तो इस प्रकार ये इन्फॉर्मेशन था। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।